कैसे शुरू करे चपल बनाने का बिजनस? बिजनस को लेकर लोगों में हमेशा ही क्रेज रहता है लेकिन किसी भी बिजनस को शुरू करने के लिए investment amount सबसे ज़ादा ज़रूरी होता है इसके बाद इस बात का हिसाब लगाना होता है कि क्या आपको निवेश करने के बाद इस बिजनस इतना प्रॉफिट होगा कि आप ये बिजनस लगातार करते रहें अगर आप भी बिजनस करना चाहते हैं लेकिन आपको समझ नहीं आ रहा है कि कौन सा बिजनस करें तो हम आपको आज एक कैसा बिजनस बताएंगे जिसमें कमाई के चांसिस तो हैं साथ ही इंवेस्टमेंट भी कम करना होगा हम बात करें चपल बनाने के बिजनस की चपल बनाने का बिजनस एक ऐसा बिजनस है जिसे आप कमलागत के साथ शिरू कर सकते हैं चपल बनाने की बिजनस को आप चाहें तो अपनी घर से भी शुरू कर सकते हैं या पर किसी छोटी सी जगा से भी शुरू कर सकते हैं। चपल बनाने के लिए जरूरी raw material, हवाई rubber sheet, trap sheet, packing के लिए जरूरी समान की जरूरत होती है। चपल बनाने के लिए जरूरी machine, hand operated sole cutting machine, hole making machine, finishing grinding machine, विभिन ड्रंगो और साइस के लिए die cutting machine, hand operated tool चपल बनाने की प्रक्रिया, सबसे पहले आपको rubber के sheet को sole cutting machine की मदद से काटना होता है। ध्यान रखें कि आप एक ही die से पूरी sheet की cutting करें। कटिंग के बाद grinding machine की मदद से sleeper के चारों तरफ के खुड़दरे भाग को plane किया जाता है। चपल की cutting हो जाने के बाद इसे print करना होता है, इसमें काफी कम खड़ जाता है। एक बाद चपल प्रिंट हो जाने के बाद कुछ देर के लिए सूखने के लिए छोड़ दी जाती किन-किन जरूरी licenses के अवशकता होगी। अगर आप ये business चोटे स्थर पर शुरू करना चाते हैं तो आपको सिरफ GST registration की जरूरत है। और अगर आप बड़े स्थर पर शुरू करना चाते हैं तो आपको सबसे पहले उद्द्योग आधार या फिर भारत सरकार के MSME के अंडर अपने business को register कराना होगा। इसके लावा आपको अपने brand का registration ISI के अंडर file करना होता है। बिजनस को सही से चलाने के लिए आपको trade license, firm का current bank account, bank card तयार करना जरूरी होता है। निवेश कितना करना होगा। इस business को चलाने के लिए investment का फैसला इस बात पर निर्पर करता है कि आ आप किस स्थर पर अपना business शुरू कर रहे हैं। अगर आप छोटे स्थर पर शुरू करते हैं तो आपको लगभग एक लाव तक के investment की जरूरत होगी। और अगर आप बड़े स्थर पर business करना चाहते हैं तो लगभग 5-6 लाव तक की जरूरत परती है। प्रॉफिट कितना होगा। आम तोर पर एक चप्पल बनाने की कॉस्ट लगभग 30-40 रुपए तक होती है। यह चप्पल बाजार में कम से कम 90-100 रुपए में बिकती है। अगर आप रोज 12 घंटे तक मशीन की मदद से चप्पल बनाते हैं तो दिन भर में छूटे स्थर पर लगभग 100 दरज कमाये जा सकते हैं। मार्केटिंग कैसे करें। आप अपने बिजनेस की मार्केटिंग शेर के सभी चोटे बड़े चपल जूटों की दुकान में कर सकते हैं। आप अपनी चपल को बड़े शॉपिंग मॉल तक भी पहुंचा कर आसानी से अपना बिजनस बढ़ा सकते अकबार, होटिंग, पोस्टर से भी कर सकते हैं। बस एक बार चपपल का ओडर आना मांकिट से शुरू हो जाए, फिर निकल पड़ा आपका बिजनस। तो देर किस बात की, आप भी अपना चपपल बनाने का बिजनस साथ से शुरू करें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, ऐसे और बिजनस आइडियाज के लिए कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। ओकी क्रेडिट, बिजनस ओकी है!